प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हर महीने के आखिरी रविवार को मन की बात रेडियो कार्यक्रम करते हैं। आज मन की बात कार्यक्रम का 105वां एपिसोड रहा। सुबह 11 बजे मन की बात कार्यक्रम का प्रसारण किया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज रविवार को मन की बात कार्यक्रम के जरिए देशवासियों से बात की। इस कार्यक्रम में उन्होंने चंद्रयान तीन की सफल लैंडिंग से लेकर जी ट्वेंटी के सफल आयोजन तक बात की। जी ट्वेंटी की अपार सफलता के बाद ये पहला मन की बात कार्यक्रम है। इस कार्यक्रम में पीएम मोदी ने बताया कि किस तरह से उन्हें देश के कोने-कोने से संदेश मिल रहे हैं। एक बार फिर से मुझे अपने देश और देशवासियों की सफलता को साझा करने का अवसर मिला है। इसी कड़ी में वाराणसी के मिंट हाउस में भी भाजपा के वरिष्ठ नेताओं, कार्यकर्ताओं और अन्य लोगों ने मिलकर पीएम के मन की बात कार्यक्रम को सुना और उससे प्रेरित हुए। इसके बारे में बताते हुए भाजपा के वरिष्ठ नेता धर्मेन्द्र सिंह ने बताया कि मन की बात कार्यक्रम में हमारे देश के पीएम पूरी दुनिया को अपनी बातों से प्रेरित करते हैं और हम लोगों के लिए यह प्रसन्नता की बात है कि काशी विश्वनाथ मंदिर में जो बाबा की आरती होती है, जर्मनी में बैठी बहन काशी विश्वनाथ के श्लोक का वाचन पूरे लय से करती है। ऐसे ही तमाम बहनें हमारी दूर-दूर से भारतीय संस्कृति से जुड़ रही हैं। ऐसे ही विश्व को एक साथ जोड़ने के लिए हमारे पीएम लगातार कार्य कर रहे हैं। यह इसका प्रतिबिंब है कि आज पूरी दुनिया हमारी भारतीय संस्कृति और परंपरा से जुड़ रही और इसका ही संदेश प्रधानमंत्री ने आज के मन की बात में कही।
आज मन की बात में उन्होंने बहुत सारी बातें, प्रेरक बातें कही कि कैसे हम लक्ष्य को अगर ठान लें तो कैसे लक्ष्य को हासिल कर सकते हैं। हम लोगों के लिए सबसे प्रसन्नता की बात है कि जो काशी विश्वनाथ मंदिर में प्रतिदिन बाबा विश्वनाथ की आरती होती है, एक जर्मनी में बैठी बहन वहाँ से जो देख भी नहीं सकती वह काशी विश्वनाथ जी के श्लोक का वाचन करती है और पूरे लय से करती है कि नागेंद्रहाराय त्रिलोचनाय भस्मांगरागाय महेश्वराय। तो इस तरह से वह वहाँ से कनाडा में बैठी हुई एक हमारी बहन वहाँ से, तो यही विश्व को एक साथ जोड़ना, वसुधैव कुटुंबकम का जो जी ट्वेंटी के माध्यम से एक नारा दिया विश्व को आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने, उसका एक प्रतिबिंब है कि आज पूरी दुनिया इस भारतीय संस्कृति से, भारतीय दर्शन से, भारतीय सभ्यता से, भारत में जैसे एक समूह के साथ संयुक्त रूप से रहना, सामूहिकता के साथ जीना, सामूहिकता के साथ चलना, तो ये सब संदेश आज उन्होंने मन की बात में दिया है। बहुत सारे विद्वान यहाँ, डॉक्टर श्रद्धानंद जी, डॉक्टर मन्नू यादव जी, आदरणीय गांधी जी, सब लोगों ने बहुत सामूहिक रूप से आप जल, जीवन, जलवायु, कैसे हम प्रकृति की संरक्षा कर सकते हैं। हमारे जितने देवी देवता हैं वो प्रतीकों में, हमारे देवी देवता प्रतीकों में जीते हैं। हमारे जो उनके प्रतीक हैं, आज बाबा बाबा विश्वनाथ का प्रतीक नंदी, सवारी क्या है नंदी, भगवान गणेश की सवारी क्या है चूहा, मूस, तो मूस की सवारी। तो ये माध्यम है कि हम जीव जंतुओं की कैसे अपना समझें, उनको अपना इष्ट समझें, अपना देवता का अंश समझें और उनका संरक्षण करें।